कि नमस्कार मित्रों मैं आप सभी काप के आनल यूटूब चनल लर्न वित फोकस पे बहुत-बहुत स्वागत करता हूं मित्रों आज हम लोग आपके सम्मुक एक इन्फॉर्मेशन लेकर रुपलब्द हुए हैं इन्फॉर्मेशन को लाज तक देखिएगा जैसा कि आप जान लें कि कुछ समय पहले अभी उत्तर प्रदेश में जो रेडियो समवाग में सहायक परिचालक के पद हैं उस पर भरती आई हूँ थी तो अभी आप जान लें कुरूना की तीसरी लहर आई थी और फिर बाद में अभी यूपी में चुनाव चल ले हैं तो इन सभी को देखते हुए जो इसके फार्म थे इस फार्म के जो भरने की लाज डेट थी वो 28-22 तक थी तो इसको अब जो बढ़ा कर वो कब तक कर दिया गया है यह देखे लिखा हुआ 15-3-2022 तक कर दिया गया है यदि आप अगर चाहते हैं कि फार्म को भरना चाहते हैं तो आप अगर उस जो काटेगरिया उस काटेगरिया में फाल करते हैं मतलब उस काटेगरिया के इंदर कर आते हैं तो आपके लिए सुनाहरा मौका है आप भरती में अपने आपको इन्वाल कर जकते हैं यदि किजे प्रकार की आप जानकारी चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल पहुच जाए वहाँ पर आपको जानकारी मिल जाएगी तो चलिए पहले देख लेते हैं कि है क्या पुलिस संवर्ग में सहायक परिचालकों के पद पर सीधी भरती 2022 आनलाइन आवेदन पत्र की अंतिम्तिति के संबंद में तो उत्तर प्रदेश रेडियो संवर्ग में सहायक परिचालक के पदों पर सीधी भरती 2022 के अंतरगत 1374 रिक्त पदों परहेत देखे तोरत 1374 पद ह सिधी भर्तियत समसंख्यक विग्यप्ति संख्या 6.1.2022 के अंतरगत 28.2.2020 तक आनलाइन आवेदन पत्र आमिंतित किये गए हैं उग्द पदो हेतु आनलाइन आवेदन पत्रों को भरे जाने के लिए वानचित प्रमार पत्र बनवाने में कोविड-19 महामारी एवं उत्तर प्रदेश विधान सभा सामान निर्वाचन 2022 के कारल अभ्यर्तियों के समच आ रही समस्याव के द्रिश्टिकत भर्ति बोर्दारा आनलाइन आवेदन पत्र पंजी करण आवेदन सुल्क जम्मा करने सब्मिट करने के अंतिनतिति को 15 दिवस और बढ़ाते हुए दिनांग 15-3-2022 की ये जाने का नड़ाय लिया गया है अता अभ्यर्थी उप्रोकता अनुसार दिनांग 15-3-2022 तक आनलाइन आवेदन कर सकते हैं तो चलिए देखिए यह तो बात उन्होंनों अच्छी करी है लेकिन हमारा आप हमारा बोर से निवेदन ही रहेगा कि jy jeux वह नदीन अन्दिक ए सब्सक्राइब कर लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दिए और वीडियो को लाग कर दिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जैहिंद